आज का टॉपिक है हमारा folder. आज हम जानेंगे folder के बारे में कि folder क्या होता है और folder की ज़रूरत हमें क्यों पड़ती है। और फिर हम इसमें देखेंगे कि हम लोग folder को Create कैसे करते हैं। फिर हम देखेंगे कि folder को जो हमने Create किया उसे कैसे ओपन कर सकते हैं। फिर हम देखेंगे कि अगर हम फिर हम ये देखेंगे कि folder का जो नेम है वो हम लोग चेंज कैसे कर सकते हैं। पहले हमने कुछ और नाम से folder बनाया था, अब हम चाहते हैं कि उस folder को रीनेम करें, हम उसका नाम चेंज करना चाहते हैं, तो वो चीज़ भी हम इसमें देखेंगे। फिर हम देखेंगे कि हम folder को डिलीट कैसे कर सकते हैं। फिर एक पॉइंट आता है हमारा Restore का। Restore से क्या होता है कि जो folder हमने डिलीट कर दिया है या फिर जो file या फिर जो वीडियो, फोटो या फिर जो भी हमारा म्यूजिक, मतलब Computer का कोई भी अगर दी file हमने डिलीट कर दिया है तो फिर उसे वापस से कैसे लाएंगे, उस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं Restore. तो उस Restore को भी हम लोग इसमें देखेंगे। फिर हम इसमें कवर करेंगे कट का, कॉपी का और पेस्ट का, कि ये cut, Copy और Paste folder में किस तरह से वर्क करता है, ये चीज़ भी हम इस वीडियो में देखेंगे। फिर हम इसमें देखेंगे folder Hide, कि अगर यदि हमारा कोई folder या फिर कोई file है, अगर यदि हम उसे हाइड करके रखना चाहते हैं, हम उसे छिपा के रखना चाहते हैं, हमारे Computer में तो रहेगा लेकिन वो हाइड रहेगा। उसके बाद हम देखेंगे कि File extension नेम्स, एक File का extension name होता है, ये चीज़ क्या होता है, ये चीज़ भी हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि folder क्या है और हम लोग folder का यूज़ क्यों करते हैं। तो folder का डेफिनेशन ये है कि folder is a collection of personal files, text, pictures, videos etcetera. इसका मतलब ये है कि हमारे Computer में जितने भी पिक्चर्स हैं, हमारे पर्सनल फाइल्स हैं, फिर हमारे वीडियोस हैं या फिर जितने भी हमारे फाइल्स हैं, सबको हम एक सेपरेट File के अंदर रखते हैं, तो उसी को हम लोग folder बोलते हैं। जहाँ पे हम लोग अपना सारा डॉक्यूमेंट एक जगह पर स्टोर करके रखते हैं, उसी को हम लोग बोलते हैं folder. जिस तरह से हमारे पास भी एक File होता है, जिस File में हम लोग अपना मार्कशीट, डॉक्यूमेंट, एडमिट कार्ड होता है और भी हमारे जितने भी तरह के डॉक्यूमेंट हैं, सब हम लोग एक File के अंदर ऑर्गेनाइज करके रखते हैं, ताकि जब भी हमें ज़रूरत पड़े तो हम File को खोलें और सारा डॉक्यूमेंट हमारा एक ही folder में मिल जाता है। तो उसी तरह से Computer में भी एक हम लोग folder बना देते हैं, उसमें अपना फाइल्स रखते हैं, ताकि जब भी ज़रूरत पड़े तो हम लोग डायरेक्ट उस folder को एक्सेस करते हैं और जो भी डॉक्यूमेंट हमें चाहिए वो हम वहाँ से निकाल सकते हैं। जिस तरह से हमारे पास जो File होती है उसमें हमारा जैसे कि पैन कार्ड हो गया, हमारा आधार कार्ड हो गया, हमारा मार्कशीट वगैरह, जितना भी डॉक्यूमेंट है हम लोग जिस तरह से File के अंदर डाल के रखते हैं, उसी तरह से Computer में भी जितने भी फाइल्स होते हैं, पिक्चर होते हैं, फोटो, वीडियोस, मूवीज़, म्यूजिक, सब हम लोग एक सेपरेट folder में डाल के रखते हैं। तो वो होता है हमारा folder. फिर हम लोग जान लेते हैं कि folder का हम लोग यूज़ क्यों करते हैं।
तो folders help you keep your files organised and separate. जैसा कि मैंने अभी पहले बताया कि folder क्या करता है कि हमारे डॉक्यूमेंट को ऑर्गेनाइज करता है और सेपरेट करता है। इसका क्या मतलब हुआ, जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारे पास कुछ म्यूजिक है, कुछ फोटोज़ हैं हमारे पास और कुछ हमारे पास वीडियोज़ हैं या फिर हमारे पास कुछ पर्सनल फाइल्स हैं। तो हम चाहते हैं कि हमारा सारा डॉक्यूमेंट एक ही folder के अंदर ना रहे, सब एक अलग-अलग folder के अंदर है। जैसे कि हमारे पास म्यूजिक है तो हम एक म्यूजिक का folder बनाएंगे और जितना भी हमारा एम पी थ्री म्यूजिक है वो सारा हम म्यूजिक वाले folder के अंदर रखेंगे। फिर हम एक सेपरेट folder बनाएंगे जिसका नाम हम लोग रखेंगे फ़ोटो या फिर पिक्चर्स रखेंगे। उसमें हमारे पास जितने भी फ़ोटोज़ हैं वो सारे फ़ोटोज़ हम उस फ़ोटो वाले folder में रखेंगे, ना कि म्यूज़िक वाले folder में। फिर उसी तरह से हमारे पास जितने भी वीडियोज़ हैं वो सारे वीडियोज़ हम एक वीडियोज़ नाम के एक folder बनाएंगे और उस folder के अंदर हम लोग अपना सारा वीडियोज़ रखेंगे। इस तरह से हम लोग एक, एक सेपरेट folder के अंदर अपना सेपरेट फाइल्स या भी डॉक्यूमेंट हम उसमें रखेंगे, ताकि इन फ्यूचर जब भी हमें ज़रूरत पड़े तो डायरेक्ट हम लोग उसी folder में जाएंगे और हम लोग उसको ईजिली एक्सेस कर पाएंगे। जैसे हमें म्यूजिक सुनना है तो हम लोग डायरेक्ट म्यूजिक वाले folder में जाएंगे और जो भी म्यूजिक सुनना है वो हम लोग सुन लेंगे। अगर यदि हमें कुछ फ़ोटो देखने हैं तो हम लोग फ़ोटो वाले folder में जाएंगे और फिर हम लोग वहाँ से फ़ोटो को ओपन करके देख पाएंगे। अगर यदि हमें उसी तरह से वीडियो देखने हैं तो हम लोग वीडियो वाले folder में जाएंगे और वहाँ पे हमें सिर्फ वीडियोस ही मिलेंगे। अगर यदि हम ऐसा नहीं करते, हम एक ही folder बनाते हैं और उसी में म्यूजिक, उसी में पिक्चर, उसी में वीडियो, अगर यदि हम सारा एक ही में मिक्स कर देंगे तो वो खिचड़ी बन जाएगा। फिर अगर यदि हम उसको एक्सेस करना चाहेंगे तो हमें उस टाइम प्रॉब्लम होगा कि हमारा फ़ोटो कहीं और मिलेगा और उसी के बीच में कहीं पर एक म्यूजिक दिखेगा तो उसी में वीडियो दिखेगा, तो हमें एक्सेस करने में काफ़ी परेशानी होती है। तो इसीलिए हम लोग folder का यूज़ करते हैं ताकि हम लोग सबको एक अलग-अलग folder में डाल के रखें, ताकि हमें उसे एक्सेस करने में ईजिली हो और हम उसका यूज़ कर सकें। तो ये तो हमने देख लिया कि folder क्या होता है और हम लोग folder का यूज़ क्यों करते हैं। अब चलिए हम लोग देखते हैं कि folder को हम लोग बनाते कैसे हैं। तो यहाँ पे आता है create a folder, कि हम लोग folder को Create कैसे कर सकते हैं। तो देखते हैं इसका क्या क्या स्टेप लेना पड़ता है folder बनाने के लिए। तो folder बनाने के लिए हमें जो स्टेप फॉलो करने होते हैं वो यहाँ पे है। सबसे पहले तो हमें राइट क्लिक करना होता है ऑन ब्लैंक एरिया, मतलब किसी भी ब्लैंक एरिया में हम राइट क्लिक करेंगे। ब्लैंक एरिया हमारा डेस्कटॉप भी हो सकता है, ब्लैंक एरिया हमारा कोई जैसे हमारा डी ड्राइव हो गया, या फिर जैसे कि हमारा जो हार्ड डिस्क होता है वो अलग अलग पार्ट में बांटा रहता है, जैसे D drive, E drive, F drive. तो जिस भी ड्राइव में हमें folder बनाना है तो किसी ब्लैंक एरिया में जाकर के हम लोग राइट क्लिक करना होता है राइट क्लिक करने के बाद वहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिखते हैं, तो उस ऑप्शंस में से हमें चूज करना होता है क्लिक ऑन न्यू। हमें वहाँ पे एक दिखता है ऑप्शन दिखता है जिसका नाम होता है न्यू। तो जैसे ही हम लोग न्यू में क्लिक करेंगे फिर हमें एक ऑप्शन दिखेगा जिसका नाम है folder. तो जैसे ही हम लोग folder में क्लिक करेंगे हमारा folder बन के रेडी हो जाएगा। उसके बाद वो हमसे पूछेगा कि टाइप द नेम, मतलब folder का आप नाम क्या रखना चाहते हैं। फिर हम लोग उस folder का नाम देते हैं, जैसे कि म्यूजिक है या फिर फोटो रखना चाहते हैं या फिर वीडियो, कोई भी, या फिर अपना भी नाम रख सकते हैं। folder का नाम तो कुछ भी हो सकता है। तो हम लोग folder का नाम लिख करके फिर हम लोग एंटर प्रेस करते हैं। जैसे हम लोग एंटर प्रेस करते हैं हमारा folder बन के रेडी हो जाता है। पहले अभी हम थ्योरी देख लेते हैं, उसके बाद अभी हम इसको प्रैक्टिकल करके देखेंगे कि हम लोग folder को कैसे बनाते हैं। तो हमने ये देखा कि हमें कौन-कौन से स्टेप लेने होते हैं folder बनाने के लिए। अगर यदि आप इतना स्टेप नहीं लेना चाहते, अगर यदि आप कीबोर्ड से बनाना चाहते हैं शॉर्टकट, कि folder बनाने का शॉर्टकट क्या होता है, तो आपको कीबोर्ड से कंट्रोल और शिफ्ट और एन, ये तीनों बटन को एक साथ प्रेस करने हैं। तो आप जैसे ही कंट्रोल शिफ्ट और एन को एक साथ प्रेस करेंगे आपका folder बन के रेडी हो जाएगा। बस आपको folder का नाम टाइप करना है और एंटर प्रेस करना है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि folder को हम लोग ओपन कैसे कर सकते हैं, कि जो हमारा folder बन गया है उस folder को हम लोग ओपन कैसे करते हैं। तो folder को ओपन करने के लिए आप उस folder में डबल क्लिक कर सकते हैं। folder में डबल क्लिक ऑन folder. तो आप जैसे ही folder के ऊपर डबल क्लिक करेंगे आपका folder ओपन हो जाएगा। या फिर अगर यदि आपको डबल क्लिक नहीं करना है तो आपको सिंपल क्या करना होगा, एक बार आपको folder के ऊपर में लेफ्ट क्लिक करना होगा, उसके बाद आपको कीबोर्ड से एंटर प्रेस करना है। एक बार लेफ्ट क्लिक और एंटर प्रेस जैसे ही आप करेंगे आपका folder ओपन हो जाएगा। तो folder ओपन करना बहुत ही ईजी है। फिर हम देखेंगे कि अगर यदि हमें folder का नाम चेंज करना है, उसे हमें रीनेम करना है, तो हमें क्या-क्या स्टेप लेने पड़ते हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, राइट क्लिक ऑन folder. यहाँ पर ये चीज़ ध्यान देना है कि हम लोग जब folder बना रहे थे उस टाइम हमें राइट क्लिक करना था ब्लैंक एरिया में, लेकिन अभी हम लोग रीनेम कर रहे हैं तो हमें जिस folder का नाम चेंज करना है उस folder के ऊपर में हमें राइट क्लिक करना होता है। जैसे हम उस folder के ऊपर में राइट क्लिक करेंगे तो वहाँ से भी हमें बहुत सारे ऑप्शंस दिखेंगे, उसमें से हमें चूज करना है क्लिक ऑन रीनेम। वहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिलेगा रीनेम का। रीनेम में हम लोग जैसे ही क्लिक करेंगे फिर वो हमें न्यू नेम लिखने के लिए ऑप्शन आ जाएगा। फिर हम जैसे ही अपना folder का जो भी नया नाम देना चाहते हैं वो जैसे ही टाइप करके फिर एंटर प्रेस करेंगे तो हमारा folder का नाम चेंज हो जाएगा। तो folder को रीनेम करने के लिए हमें ये फोर स्टेप्स लेने होते हैं। अगर यदि आप folder को रीनेम कीबोर्ड से करना चाहते हैं तो आपको प्रेस करना पड़ेगा। कीबोर्ड में एक सबसे ऊपर आपको एक बटन मिल जाएगा F2 का। आप जैसे ही F2 press करेंगे तो आपको ना ही folder के ऊपर राइट क्लिक करना होगा और ना ही रीनेम। बस आपको folder के ऊपर में एक बार क्लिक करना है। folder के ऊपर में एक बार आपको लेफ़्ट क्लिक करना है, उसके बाद आपको कीबोर्ड से F2 press करना है। फिर आप वहाँ पे जो भी नाम देना चाहते हैं, रीनेम करना चाहते हैं, नया नाम, जो भी आप नया नाम लिखेंगे और फिर एंटर प्रेस करेंगे तो आपका folder का नाम चेंज हो जाएगा। तो ये तो हमने देख लिया कि folder का नाम कैसे चेंज होता है। अब हम जानेंगे कि folder को हम लोग डिलीट कैसे करते हैं। तो चलिए देखते हैं डिलीट का क्या है। तो folder को डिलीट करने के लिए जिस तरह से हमने रीनेम के लिए folder के ऊपर में राइट क्लिक किया था, सेम यहाँ पर भी वही करना होता है। डिलीट करने के लिए आपको folder के ऊपर में राइट क्लिक करना होगा। राइट क्लिक करने के बाद रीनेम के जस्ट नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिलीट का, आपको डिलीट के ऊपर में क्लिक करना है। उसके बाद एक आपका डायलॉग बॉक्स ओपन होता है, उसमें ये लिखा होता है कि क्या आप सच में डिलीट करना चाहते हैं, तो वहाँ पे दो ऑप्शन रहता है, यस और नो। क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम डिलीट नहीं करना चाहते हैं और गलती से डिलीट में क्लिक हो जाता है, तो वो folder डिलीट ना हो जाए, इसलिए वो एक बार हमसे कंफर्म करता है कि क्या आप सच में डिलीट करना चाहते हैं। तो अगर यदि आप गलती से किए हैं तो आप नो में क्लिक कर देंगे। जैसे ही नो में क्लिक करेंगे आपका folder डिलीट नहीं होगा। लेकिन अगर यदि आप श्योर है कि हाँ मुझे डिलीट करना है तो आपको क्लिक करना यस में। आप जैसे ही यस में क्लिक करेंगे वो folder आपका डिलीट हो जाएगा। वो folder डिलीट होकर के चला जाता है हमारा Recycle Bin में। वो हमारा Computer से पूरी तरह से डिलीट नहीं होता है, वो हमारा मूव हो जाता है Recycle Bin में। folder को अगर यदि आप कीबोर्ड से डिलीट करना चाहते हैं तो folder में आपको एक बार लेफ्ट क्लिक करना होगा और कीबोर्ड से आपको प्रेस करना होगा डिलीट। जैसे ही आप कीबोर्ड से डिलीट प्रेस करेंगे फिर वही एक डायलॉग बॉक्स आएगा और वो पूछेगा कि क्या आप सच में डिलीट करना चाहते हैं, यस और नो। तो आप कीबोर्ड से प्रेस करेंगे वाई तो आपका folder डिलीट हो जाएगा। अगर आप नो में क्लिक करते हैं तो आपका folder डिलीट नहीं होगा। तो ये तो हमने देख लिए चार चीज़ कि folder को कैसे हम लोग क्रिएट कर सकते हैं, कैसे ओपन और कैसे रीनेम कर सकते हैं और folder को कैसे हम लोग डिलीट कर सकते हैं। तो चलिए अब इसको हम लोग प्रैक्टिकल करके देखते हैं ये चारों टास्क हम लोग किस तरह से कर सकते हैं। तो अभी मैं आ गया हूँ अपने डेस्कटॉप में, ब्लैंक एरिया में। मैं यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिख रहे हैं। तो हमें जाना है न्यू में। जैसे हम न्यू में जाएंगे फिर यहाँ से हमें काफ़ी सारे ऑप्शंस दिख रहे हैं, तो हमें जाना है folder में। तो जैसे ही हम लोग folder में क्लिक करेंगे ये हमारा यहाँ पे folder बन के रेडी है। लेकिन ये हमसे नाम पूछ रहा है कि हम लोग folder का क्या नाम देना चाहते हैं। तो अभी मैं इस folder का नाम दे देता हूँ माई folder.
माई folder लिखने के बाद हमें जस्ट कीबोर्ड से प्रेस करना है एंटर। जैसे ही हम एंटर प्रेस करेंगे हमारा folder बन के रेडी हो जाएगा। अगर यदि मुझे एक और folder चाहिए तो फिर उसी तरह से हम कहीं पर भी ब्लैंक एरिया में राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद फिर सेम प्रोसेस, न्यू में जाएंगे। न्यू में जाने के बाद हम जाएंगे folder में। जैसे ही हम लोग folder में जाएंगे, क्लिक करेंगे, फिर वो हमसे नाम पूछेगा। तो मैं इसका नाम दे देता हूँ म्यूज़िक। Folder का नाम कुछ भी दे सकते हैं, हम अपना नाम भी लिख सकते हैं, folder का नाम कुछ भी हो सकता है। नाम लिखने के बाद हम सिर्फ एंटर प्रेस करेंगे तो हमारा एक folder और बन जाएगा। तो इस तरह से हम जितनी मर्जी चाहें folder बना सकते हैं। अब आता है कि हम folder को ओपन कैसे करें। तो folder को ओपन करने के लिए हम folder के ऊपर यहाँ पे folder के ऊपर डबल क्लिक करेंगे तो ये folder हमारा ओपन हो जाएगा। और एक चीज़ हम यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जब माउस को हम लोग folder के पास ले जा रहे हैं तो हमें ये कुछ इन्फॉर्मेशन दे रहा है। ये क्या इन्फॉर्मेशन दे रहा है? पहला तो दे रहा है कि डेट क्रिएटेड, कि ये folder कब बना है, और ये हमें दिखा रहा है कि 9 जुलाई 2022 आठ बजकर एक मिनट में ये हमारा folder बना है। और उसके नीचे लिखा हुआ कि एम्प्टी folder. एम्प्टी folder का मतलब है कि इस folder के अंदर अभी कोई भी डेटा नहीं है, कोई भी file, कोई भी म्यूजिक, कोई भी फोटो, कुछ भी नहीं है, ये पूरी तरह से खाली है। तो अभी हम इस folder को ओपन करके देखते हैं कि इसके अंदर कुछ है या फिर नहीं। तो जैसे ही हम इसमें डबल क्लिक करेंगे तो ये folder हमारा ओपन हो जाएगा। तो अभी यहाँ पर भी हम लोग देख रहे हैं कि ये लिखा हुआ है कि this is, this folder is empty, मतलब ये folder में कुछ भी नहीं है। तो यहाँ से हम लोग इसको क्लोज कर देते हैं। तो एक तो हमने देख लिया कि folder में अगर हम लोग डबल क्लिक करते हैं तो वो folder हमारा ओपन हो जाता है। एक और तरीका है कि आप एक बार माउस से लेफ्ट क्लिक करें और आप कीबोर्ड से एंटर प्रेस करें। जैसे ही आप एंटर प्रेस करेंगे तो भी आपका folder ओपन हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग किसी भी folder को ओपन कर सकते हैं। तो ये तो हमने देख लिया कि folder को हम लोग कैसे Create कर सकते हैं, और फिर हमने देख लिया कि हम folder को ओपन कैसे कर सकते हैं। अगर आपको कीबोर्ड से folder बनाना है, कीबोर्ड का शॉर्टकट का यूज़ करके, तो आपको सिंपल कीबोर्ड में कंट्रोल बटन, शिफ्ट बटन और एन तीनों को एक साथ प्रेस करना है। जैसे आप प्रेस करेंगे तो भी आपका एक folder बन के रेडी हो जाएगा। फिर आप यहाँ पे जो भी folder का नाम देना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल मैं इस folder का नाम दे देता हूँ वीडियो। फिर हम एंटर प्रेस करेंगे। तो जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे हम देख पा रहे हैं कि हमारा एक वीडियो नाम का folder Create हो गया है। अगर हम इस folder को ओपन करना चाहते हैं तो एक बार हम इस folder में क्लिक करेंगे और हम लोग कीबोर्ड से एंटर प्रेस करेंगे तो हमारा folder ओपन हो जाएगा। और इस folder में भी कोई भी डेटा नहीं है, इसलिए यहाँ पे लिखा है दिस folder is empty. तो ये तो हमने देख लिया folder बनाना और folder को ओपन करना। अब हम इसमें देखेंगे कि folder का नाम हमें चेंज करना है।
फॉर एग्जांपल इस folder का नाम है माई folder. इस folder का नाम हमें चेंज करके फ़ोटोज़ लिखना है कि मुझे इस folder का नाम माई folder नहीं रखना है, अब मुझे इस folder का नाम फ़ोटो रखना है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, तो उसके लिए हमें इस folder के ऊपर में राइट क्लिक करना है। आपको ध्यान देना है कि आपको folder के ऊपर में राइट क्लिक करना है, ऐसा नहीं कि आप कहीं भी ब्लैंक एरिया में राइट क्लिक करें और यहाँ पे आप रीनेम का ऑप्शन ढूंढें तो यहाँ पे नहीं मिलेगा। तो आपको एग्जैक्ट उस folder के ऊपर में राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको रीनेम का। तो जैसे ही हम रीनेम में क्लिक करेंगे वो हमें यहाँ से folder को रीनेम करने का ऑप्शन देगा। फिर हम यहाँ पर उसका नाम इस कीबोर्ड से टाइप कर सकते हैं, जो भी नाम लिखना चाहते हैं, और फिर हम लोग एंटर प्रेस करेंगे। जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे वो हमारा पहले माई folder नाम चेंज होकर के अब हो गया है हमारा फोटो। तो इस तरह से हम लोग folder का नाम चेंज कर सकते हैं। अगर यदि हमें folder का नाम कीबोर्ड से चेंज करना है, हमें राइट क्लिक नहीं करना है, हम कीबोर्ड से चेंज करना चाहते हैं, तो folder के ऊपर में एक बार आपको लेफ्ट क्लिक करना है और कीबोर्ड से आपको प्रेस करना है F2 button. जैसे ही आप F2 button press करेंगे वो हमें रीनेम के लिए पूछ रहा है। तो अभी हम इस folder का नाम दे देते हैं ऑडियो। folder का नाम लिखने के बाद हम सिंपल कीबोर्ड से प्रेस करेंगे एंटर, तो हम लोग देख पा रहे हैं कि हम folder का नाम चेंज कर लिए हैं। तो इस तरह से हम लोग किसी भी folder का नाम चेंज कर सकते हैं। रीनेम करने का एक और तरीका होता है, वो हम अब देखते हैं। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, किसी भी एक folder को ओपन कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल मैं इस ऑडियो को ओपन कर लेता हूँ। तो इसमें हम लोग डबल क्लिक करेंगे, ये folder हमारा ओपन हो गया है। अब मैं यहाँ पे कुछ फाइल्स बना लेता हूँ। फाइल्स बनाने के लिए राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद न्यू में जाना है। इस बार हम folder में नहीं जाएंगे, इस बार हम यहाँ पे न्यू डॉक्यूमेंट में जाएंगे। यहाँ पे न्यू डॉक्यूमेंट में जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरह से हमारा एक file बन के रेडी हो गया है। फिर से हम राइट क्लिक करेंगे और फिर से न्यू में जाएंगे और फिर से हम न्यू डॉक्यूमेंट लेंगे। इस तरह से हम तीन चार डॉक्यूमेंट बनाएंगे। तो हमने ये चार डॉक्यूमेंट बना लिए। अब हम चाह रहे हैं कि हम इसका रीनेम करें चारों का। तो रीनेम करने का एक और तरीका होता है कि आप फर्स्ट वाले में जाएं और राइट क्लिक करें और राइट क्लिक करके आपको रीनेम में क्लिक करना है। रीनेम में क्लिक करने के बाद मैं इसका नाम देता हूँ my file one. My file one लिखने के बाद हमें कीबोर्ड से प्रेस करना है टैब बटन। कीबोर्ड में एक मिलेगा आपको बटन टैब। जैसे हम लोग टैब में क्लिक करेंगे, जैसे हम लोग कीबोर्ड से टैब प्रेस करेंगे वो आ जाएगा हमारे नेक्स्ट डॉक्यूमेंट में। अब हम लोग इसका भी रीनेम कर सकते हैं। इसका नाम माई file टू रख देते हैं। फिर हम लोग कीबोर्ड से प्रेस करेंगे टैब बटन तो वो हमारा थर्ड नंबर वाले डॉक्यूमेंट में आ जाएगा। यहाँ पे हम इसका नाम देंगे माई file थ्री। फिर हम लोग टैब प्रेस करेंगे कीबोर्ड से, हम यहाँ पे आ गए, यहाँ पे हम लोग नाम देंगे माई file फोर और लास्ट में हम एक बार एंटर प्रेस कर देंगे। तो किसी भी folder या फिर file को रीनेम करने का ये भी एक तरीका होता है कि अगर यदि हमारे पास बहुत सारा folder है या फिर बहुत सारा file है, अगर यदि हमें सबको रीनेम करना है तो फ़र्स्ट वाले में हम लोग राइट क्लिक करके एक बार रीनेम में क्लिक करेंगे, फिर नाम लिखने के बाद जस्ट टैब प्रेस करेंगे। जैसे हम लोग टैब प्रेस करेंगे वो दूसरे को रीनेम ऑटोमेटिक करने देगा। फिर हम लोग टैब जैसे ही प्रेस करेंगे वो थर्ड फोर्थ इस तरह से जितने भी डॉक्यूमेंट है वो सबको रीनेम करने का वो ऑप्शन देता है। तो इस तरह से हमने देखा कि रीनेम किस तरह से काम करता है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि किसी भी folder या फिर फाइल्स को हम लोग डिलीट कैसे करते हैं। तो डिलीट करने के लिए जैसे हम लोग रीनेम के लिए folder के ऊपर में राइट क्लिक किया था, सेम यहाँ भी वही प्रोसेस है। जस्ट हमें उस folder के ऊपर में राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद हमें जाना होगा डिलीट में। रीनेम का जस्ट ऊपर में है डिलीट। जैसे हम लोग डिलीट में क्लिक करेंगे तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि हमारे पास एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया है और ये यहाँ पे हमसे पूछ रहा है कि are you sure want to move this folder to the recycle bin, कि क्या आप इस folder को रिसाइकल बिन में भेजना चाहते हैं। तो वो ये चीज़ हमसे पूछ रहा है। जैसा कि मैंने पहले बताया था कि जो भी हमारा Computer का जो भी folder फाइल्स होता है वो एक बार में डिलीट नहीं होता है पूरी तरह से, वो हमारा रिसाइकल बिन में जाके स्टोर हो जाता है। तो अगर अभी हम यहाँ पे यस में क्लिक कर देंगे तो ये हमारा folder डिलीट हो जाएगा, और अगर हम नो में क्लिक करेंगे तो वो डिलीट नहीं होगा। जैसे अभी हम नो में क्लिक करेंगे तो देखो हमारा folder डिलीट नहीं हुआ, लेकिन अगर हम यस में क्लिक करेंगे, यहाँ पे राइट क्लिक किए और यहाँ पे डिलीट में क्लिक करेंगे, उसके बाद जैसे हम यस में क्लिक करेंगे हम देख पा रहे हैं कि ये folder यहाँ से डिलीट हो गया है और वो हमारा रिसाइकल बिन में आ गया है। अगर यदि हम रिसाइकल बिन में डबल क्लिक करेंगे तो ये हमारा रिसाइकल बिन ओपन हो जाएगा और हम देख रहे हैं कि जो हमने डेस्कटॉप से जो folder डिलीट किया था वो हमारा रिसाइकल बिन के अंदर यहाँ पर आ गया है। अब अगर यदि हम इस folder के ऊपर में राइट क्लिक करेंगे और Restore में क्लिक करेंगे तो ये folder जहाँ से डिलीट हुआ है वहाँ पर अपने जगह पर वापस चला जाएगा। Restore में क्लिक किए, अब हमारा रिसाइकल बिन से हट करके वापस हम देख रहे हैं कि वो हमारा डेस्कटॉप में आ गया है। तो इस तरह से हमारा काम करता है डिलीट। जैसे हम लोग डिलीट करते हैं वो हमारा folder file recycle bin में चला जाता है, और अगर यदि हम रिसाइकल बिन से उसको Restore करते हैं तो वापस आ जाएगा। लेकिन अगर यदि हम यहाँ पे राइट क्लिक करके अगर यदि हम इसे डिलीट करते हैं और फिर हम रिसाइकल बिन को ओपन करके यहाँ से भी हम लोग इसको राइट क्लिक करके यदि डिलीट कर देते हैं तो जैसे हम लोग यहाँ से डिलीट कर देंगे अब ये हमारा सिस्टम से पूरी तरह से डिलीट हो गया, अब हम इसे नहीं ला सकते। चलिए एक और देखते हैं, यहाँ पे हमारा जो ऑडियो folder है इसको हम लोग ओपन करते हैं। हमने यहाँ पे चार फाइल्स बनाया था, अभी मुझे इन चारों फाइल्स को डिलीट करना है तो हम यहाँ से इसको इस तरह से सिलेक्ट कर लेंगे एक ही बार में चारों को, और हम कीबोर्ड से प्रेस कर सकते हैं डिलीट, या फिर तो इसके ऊपर राइट क्लिक करके यहाँ यहाँ पर यदि हम डिलीट में क्लिक करेंगे तो यहाँ से भी हमारा डिलीट हो जाएगा। तो इस बार चलो हम लोग कीबोर्ड से देख लेते हैं कि कीबोर्ड से कैसे डिलीट होता है।
तो सबसे पहले हम इसे इस तरह से चारों को सिलेक्ट कर लेंगे एक ही बार में। चाहे तो आप एक एक करके भी कर सकते हैं। तो अभी हम इन चारों को एक साथ सिलेक्ट करके कीबोर्ड से प्रेस करेंगे डिलीट। जैसे ही कीबोर्ड से प्रेस करेंगे डिलीट, वो हमसे पूछेगा कि क्या आप चारों को डिलीट करना चाहते हैं, तो यस, जैसे हम लोग यस में क्लिक करेंगे ये यहाँ से डिलीट होकर के हमारा Recycle Bin में ये चारों फाइल्स यहाँ पर आ गया है। उसी तरह से अगर हम मुझे इस ऑडियो फाइल को भी डिलीट करना है या फिर हम इसे डायरेक्ट यहाँ से कीबोर्ड से प्रेस करके Recycle Bin में जाके छोड़ सकते हैं, तो ये तो भी ये हमारा डिलीट हो जाता है। यहाँ से वीडियो से इसको डायरेक्ट हम लोग माउस से ड्रैग करके यहाँ छोड़ देंगे तो वो हमारा डिलीट हो जाएगा। तो इस तरह से हमने देख लिया कि folder को कैसे हम लोग बनाते हैं, कैसे ओपन कर सकते हैं, कैसे हम लोग folder का नाम चेंज कर सकते हैं और folder को कैसे डिलीट कर सकते हैं। तो चलिए अब हम देखते हैं कि हम folder को कैसे Cut Copy Paste folder में कैसे काम करता है, ये चीज़ जान लेते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर एक न्यू folder बनाते हैं। तो राइट क्लिक करेंगे, न्यू में जाएंगे और फिर हम यहाँ folder में क्लिक करेंगे। फिर हम इस folder का कोई भी नाम दे देते हैं। फॉर एग्जांपल इस folder का नाम रखते हैं फोटो। इस folder को हम लोग ओपन कर लेते हैं। तो इसमें हम लोग डबल क्लिक करेंगे तो ये हमारा ओपन हो जाएगा। अगर यदि हम इस folder के अंदर में फिर से राइट क्लिक करके न्यू, न्यू में जा करके फिर से हम folder में क्लिक करेंगे तो हम लोग folder के अंदर भी एक folder बना सकते हैं। फिर मान लो इसका नाम हम रख देते हैं नेचर। तो इस तरह से हम लोग folder के अंदर भी folder बना सकते हैं। हम चाहें तो यहाँ पे एक और folder बना सकते हैं। यहाँ पे राइट क्लिक करके फिर से हम folder में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा एक और folder बन जाएगा। तो इस folder का नाम हम रख देते हैं फ्लावर। तो इस तरह से हम जितना मर्जी चाहें folder बना सकते हैं। जैसे हमने फोटो के अंदर ये दो folder बनाए, फिर हम चाहें तो इस नेचर के ऊपर डबल क्लिक करेंगे, फिर इसके उप-, इसके अंदर भी हम लोग राइट क्लिक करके यहाँ पे folder बना सकते हैं। तो मतलब folder के अंदर folder, फिर उसके अंदर folder, फिर उसके अंदर folder, इतना जितना मर्जी चाहे हम folder बना सकते हैं। तो ये तो हो गया हमारा folder. और जो हमारा folder के अंदर में हमारा folder रहता है, जैसे कि अभी हमारा मेन folder है फोटो, और फोटो और फोटो वाले folder के अंदर हमारा दो folder और हैं, एक है फ्लावर और एक है नेचर। तो हम ये कह सकते हैं कि ये दोनों folder फोटो का सब folder है। जो folder किसी दूसरे folder के अंदर में रहता है उसको हम लोग सब folder बोलते हैं, और जो हमारा मेन folder होता है वो होता है हमारा पेरेंट folder, और जो उसके अंदर का जो folder होता है उसे हम लोग बोलते हैं सब folder. तो चलिए अब हम देखते हैं कि इसके अंदर हम लोग Cut Copy Paste कैसे काम करता है वो चीज़ हम देखेंगे। तो अब हम चाहते हैं कि किसी दूसरे folder से हम कोई पिक्चर लाएं और इस folder में हम लोग इसको रखें। तो अभी हम चल जाते हैं पिक्चर वाले folder में। तो जैसे हम पिक्चर में क्लिक करेंगे हम आ जाएंगे इस पिक्चर वाले folder में। तो अगर हम चाहते हैं कि ये हमारा फुटबॉल का फोटो यहाँ से हम इसे कट करके जो अभी हमने फोटो नाम का folder बनाया है हम उसमें लेके जाना चाहते हैं, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इस फोटो के ऊपर में राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे कट में क्लिक करना है। जैसे हम कट में क्लिक करेंगे, कट में क्लिक करने के बाद हम इसे मिनिमाइज कर देंगे और हम इस फोटो वाले folder को ओपन कर लेंगे। और यहाँ पे हम लोग राइट क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करने के बाद हमें एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर पेस्ट का। जैसे हम लोग यहाँ पेस्ट में क्लिक करेंगे तो हम देख रहे हैं कि वहाँ से फोटो हट करके हमारा यहाँ पर आ गया है। अगर हम पिक्चर में जाएं तो अब वो फोटो यहाँ पर नहीं दिखेगा क्योंकि हमने उस पर कट किया था। कट में क्लिक करने से यहाँ से डिलीट हो करके हम जहाँ पेस्ट करते हैं वहाँ पर वो मूव हो जाता है। लेकिन अगर यदि हम कॉपी करेंगे इस इमेज को, यहाँ पे हम लोग राइट क्लिक करेंगे और अगर यदि हम लोग कॉपी में क्लिक करेंगे और हम इसे मिनिमाइज करके इस फोटो को ओपन करेंगे और यहाँ राइट क्लिक करके पेस्ट में क्लिक करेंगे तो इससे हमारा फोटो कॉपी हुआ है, मतलब यहाँ भी रहेगा और हमारा इस पिक्चर वाले folder में भी रहेगा, दोनों जगह रहेगा। कॉपी करने से जहाँ पर मेन था वहाँ भी रहता है और जहाँ हम लोग पेस्ट करते हैं वहाँ भी। लेकिन अगर हम लोग कट में क्लिक करते हैं तो यहाँ से वो डिलीट हो जाता है और जहाँ हम लोग पेस्ट करते हैं वहाँ पर मूव हो जाता है। इसी तरह से अगर हम हमारे पास कोई वीडियो या फिर कोई भी file हो, इसलिए मैं ये तीनों फाइल्स को इस तरह से सिलेक्ट करके राइट क्लिक करके यहाँ से कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद इसे मिनिमाइज करके यहाँ पे एक न्यू folder बना लेता हूँ, राइट क्लिक न्यू और folder, और यहाँ पे हम टाइप करेंगे माई डॉक्यूमेंट, माई डॉक्स लिख देता हूँ शॉर्ट में। उसके बाद हम लोग एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पे राइट क्लिक करके और हम लोग जैसे ही पेस्ट में क्लिक करेंगे तो वहाँ से हमने जो भी तीनों डॉक्यूमेंट हमने कॉपी किए थे अब यहाँ पे हमने पेस्ट कर दिया। तो हमारे माई डॉक्यूमेंट के folder में अब तीन फाइल्स हैं और हमारे और हमने जहाँ से लाया था पिक्चर में वो यहाँ भी है और हमारे न्यू डॉक्यूमेंट वाले folder में भी, क्योंकि हमने कॉपी किया था इसीलिए यहाँ भी रहेगा और वहाँ भी, दोनों जगह रहेगा। तो इस तरह से काम करता है Cut, Copy और Paste. तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि हम किसी भी folder या फिर फाइल्स को हाइड कैसे करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं इस फ्लावर वाले folder को यहाँ से हाइड करना चाहता हूँ। ये folder यहाँ पे रहेगा लेकिन यहाँ पर दिखेगा नहीं, तो उसके लिए हमें उस folder में पहले एक बार क्लिक करना होगा। फिर हमें जाना पड़ेगा व्यू में। व्यू में जाने के बाद हमें यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा हाइड सिलेक्टेड आइटम्स। तो जैसे हम यहाँ पे हाइड सिलेक्टेड आइटम्स में क्लिक करेंगे ये folder हमारा यहाँ से हाइड हो गया है। ये folder हमारा यहीं पर है लेकिन वो दिखेगा नहीं। उसी तरह से अगर दी मैं इन दोनों फोटो को अगर दी हाइड करना है तो इन दोनों फोटो को हम लोग पहले सेलेक्ट करेंगे और हाइड सिलेक्टेड आइटम में जैसे ही क्लिक करेंगे ये दोनों पिक्चर हमारा हाइड हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग किसी भी file या फिर folder को हाइड कर सकते हैं। अब हम ये देखेंगे कि जो भी हमारा फाइल्स या फिर folder हाइड है उसे हम लोग कैसे देखेंगे कि कौन-कौन सा file हमारा हाइड है। तो उसके लिए हमें यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है हिडन आइटम्स। यहाँ पर जैसे हम लोग टिक कर देंगे तो टिक करने से वो हमें दिखा देगा कि हमारे पास ये तीन फाइल्स हैं जो कि यहाँ पर हिडन है। अब मुझे इसे हिडन से हटाना है कि हमें अब जैसे सब कोई देख पाए ऐसा करना, जो पहले जैसा था वैसे करना है। तो सिंपल वही उस folder में क्लिक करना है और यहाँ पर फिर से हाइड सिलेक्टेड आइटम्स में क्लिक करना है। तो जैसे हम लोग फिर से उसमें क्लिक कर देंगे तो वो folder हमारा अनहाइड हो जाता है। उसी तरह से ये दोनों फोटो को भी हम सेलेक्ट करेंगे, फिर से हम लोग हाइड सिलेक्टेड आइटम्स में क्लिक करेंगे तो ये दोनों फोटो फिर से अनहाइड हो जाता है। तो एक बार क्लिक करने से वो हाइड होता है और फिर से क्लिक करेंगे तो अनहाइड होता है। और हिडन आइटम्स को देखने के लिए हिडन आइटम्स में क्लिक करना होता है। अगर यदि हम इस फोटो को यहाँ से हाइड कर देते हैं और इस चेक बॉक्स को हटा देते हैं तो वो वहाँ पे नहीं दिखेगा, लेकिन जैसे ही हम लोग चेक बॉक्स में क्लिक करेंगे तो फिर वो हमें दिखने लगता है। तो इस तरह से हमारा काम करता है हाइड और अनहाइड। तो अब तक हमने इस वीडियो में ये देखा कि folder क्या है और folder का हम लोग यूज़ क्यों करते हैं और folder को Create करना, ओपन, rename, delete और Restore, फिर हम लोग कैसे Cut, Copy और Paste कर सकते हैं और हमने कैसे folder को हाइड कर सकते हैं, ये चीज़ हमने देखा। हम अगले वीडियो में जानेंगे कि File extension क्या होता है, वो हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। I will see you next time.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope.